हाल ही में बेंगलुरु में संपन्न हुए aero india show के दौरान दुनिया भर के अलग अलग देशों ने भाग लिया, पर इन सब में जो सबसे ज्यादा चर्चा में रहा वो है अमेरिकी F-35 fighter jet. नमस्कार, मेरा नाम अपराजिता सिंह है और आप देख रहे हैं India Sentinels. bengaluru में 13 फरवरी से शुरू हुआ aero india show का समापन हो चुका है। इस दौरान aero india show में दुनिया भर के विदेशी विमान शामिल हुए, लेकिन इन सब में सबसे ज्यादा चर्चा में रही अमेरिकी F-35 fighter jet. गौरतलब है कि पहली बार अमेरिकी F-35 fighter jet Bharat आए थे और 27 साल में पहली बार अमेरिका ने इतनी बड़ी डेलीगेशन भारत भेजी थी। इसको लेकर ये माना जा रहा है कि भारत को रिझाने के लिए अमेरिका की ये एक कोशिश है। दरअसल 27 साल के इतिहास में भारत के aero india show के लिए अमेरिका ने अपने सबसे ज्यादा डेलीगेट्स भारत भेजे, जबकि इस दौरान रूस के काफी कम डेलीगेट्स ही भारत आए, जबकि पहले ऐसा नहीं होता था। रूसी exporter Rosoboronexport aero show में सेंटर स्टेज पर रहता था। रिपोर्ट्स की माने तो अमेरिकी हथियारों की खरीद के मामले में भारत की रूस पर निर्भरता को खत्म करना चाहता है। इसी के चलते वो भारत को F-35 fighter jet से रिझाने की कोशिश कर रहा है। वहीं इस बारे में डिफेंस एनालिस्ट अंगद सिंह का कहना है कि अमेरिका F-35 jet बेचने के लिए नहीं, बल्कि इसके जरिए भारत को उसकी अहमियत दिखाने के लिए इन्हें aero india में लेकर आया है। गौरतलब है कि अमेरिका आसानी से किसी भी देश को F-35 jet नहीं देता है। वहीं जब अमेरिकी दूतावास में rear admiral Michael L Baker से पूछा गया कि क्या वो ये फाइटर जेट भारत को ऑफर करेंगे, तो इस पर उन्होंने कहा कि भारत ये खरीदने के विचार के शुरुआती स्टेज पर है। वहीं F-35 fighter jets की बात करें तो ये अमेरिका की लॉकहीड मार्टिन की ओर से बनाया गया पांचवी पीढ़ी का लड़ाकू विमान है, जिसे दुनिया का सबसे आधुनिक लड़ाकू विमान कहा जाता है। ये स्टील्थ तकनीक से लैस है और दुश्मन के इलाके में बिना भनक लगे हमला कर सकता है। ये विमान अपने वर्टिकल लैंड और टेक ऑफ की काबिलियत के लिए खास तौर पर जाना जाता है। इसका मतलब ये विमान किसी हेलीकॉप्टर की तरह एक जगह हवा में ठहर सकता है और बिना रनवे के लैंड और बहुत छोटी जगह में टेक ऑफ भी कर सकता है।
स्टील्थ तकनीक से लैस होने की वजह से ये विमान रडार की पकड़ में नहीं आता है और दुश्मन को खबर लगे बगैर उस पर हमला करने की क्षमता रखता है। आधुनिक हेलमेट की वजह से इसमें बैठा पायलट विमान के आर पार भी देख सकता है। इसके अलावा F-35 कई बेहद खास खूबियों से लैस है। गौरतलब है कि पिछले 6 सालों में भारत अमेरिका के बीच 49,000 करोड़ रुपए की डील हुई है, जिसमें भारत को Apache helicopter, Chinook, MH-60 helicopter, missiles, air defence system, naval gun और P-81 Poseidon surveillance aircraft शामिल हैं।